Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के इस कंपैरिजन वीडियो में हम बात करेंगे कि Ex-showroom Price और On-Road Price के बीच में क्या डिफरेंस है और इन दोनों ही टाइप के प्राइजेस में किन किन चार्जेस को ऐड किया जाता है। क्योंकि हम जब भी कोई भी गाड़ी खरीदने की सोचते हैं, चाहे two-wheeler हो, फोर व्हीलर हो या दूसरी कोई भी गाड़ी हो, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा बजट कितना है। उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, गाड़ी को चूज करते हैं और कई बार हम टीवी पे ऐड देख के भी गाड़ी को सिलेक्ट करते हैं अपने बजट के अनुसार, क्योंकि टीवी के एड्स में गाड़ी का प्राइस भी बताया जाता है। लेकिन जब हम सब शोरूम जाते हैं अपनी पसंद की, अपने बजट के अनुसार गाड़ी को खरीदने के लिए, तो two-wheeler के केस में जो प्राइस है वो करीब दस हजार से लेकर पचास हजार तक बढ़ जाता है और फोर व्हीलर यानी कि कार के केस में तो ये पचास हजार से लेकर डेढ़ लाख दो लाख ज्यादा हो जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है, इन दोनों प्राइजेस में क्या-क्या को ऐड किया जाता है और वो कौन से ऐसे चार्जेस है जो कि आप मना कर सकते हो जब आप नई गाड़ी को खरीदते हो। तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको junglee rummy गेम के बारे में बताना चाहूंगा, जो कि एक ऑनलाइन रमी गेम है और जिसके 20 मिलियन से भी ज्यादा यूजर है। यहां पे आप पॉइंट्स, डील्स, 10 कार्ड्स खेल के लाखों के इनाम जीत सकते हैं। junglee rummy में अभी दिवाली 2020 सीरीज चल रहा है, जिसका टोटल पूल प्राइस 1 करोड़ रुपए है और जिसके फिनाले विनर को 5 लाख रुपए मिलेगा। 10 नवंबर को ये सीरीज चालू हो चुका है और ये टूर्नामेंट जो है वो 15 नवंबर तक चलेगा। इसके साथ ही यहाँ पे आपको वेलकम बोनस ऑफर भी मिल जाएगा, जहां पे आप जितना भी पैसा ऐड करते हो आपको 100% कैशबैक मिलेगा। यहाँ पे विड्रॉल भी बहुत ही सिंपल है और ये 0% प्रोसेसिंग फीस के साथ है। जस्ट आपको अपना केवाईसी करना होगा और अगर आप अपने दोस्तों को junglee rummy रिफर करते हो तो इसके लिए भी आपको 1500 रुपए का बोनस मिल जाएगा। और जो junglee rummy है उसका कस्टमर सपोर्ट अलग-अलग लैंग्वेज में भी अवेलेबल है। ये एप्पल आई स्टोर और इसके अलावा आपको गूगल प्ले स्टोर में भी मिल जाएगा, लेकिन एंड्रॉइड यूजर को एपीके फाइल डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो junglee rummy जरूर से डाउनलोड करें। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं Ex-showroom Price की, जो कि हमें टीवी के एड्स वगैरह में दिखाई देते हैं। तो Ex-showroom Price में सबसे पहले ऐड होता है एक्स फैक्ट्री प्राइस। अब जो एक्स फैक्ट्री प्राइस होता है, इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, हीरो, होंडा, टीवीएस, यामाहा, तो ये सारी ही कंपनी जब अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में कोई भी गाड़ी को मैन्युफैक्चर करती है तो उसमें जितना भी कॉस्ट लगता है, इसके अलावा उस कंपनी का उस गाड़ी के ऊपर में जो भी मार्जिन होता है तो वो कहलाता है एक्स फैक्ट्री प्राइस। अब इसके बाद जो Ex-showroom Price है उसमें ऐड किया जाता है जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, या हम लोग फ्रेट रेट भी बोल सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी प्लांट, मान लीजिए पुणे में कोई गाड़ी को बनाया गया है और उसे भेजना है दिल्ली, तो इसे भेजने में डीलरशिप तक जो भी खर्चा हुआ तो वो भी Ex-showroom Price में ऐड होता है। इसके साथ ही यहाँ पे GST यानी कि Goods and Services Tax को भी ऐड किया जाता है।
और Ex-showroom Price में जो डीलरशिप का मार्जिन है वो भी ऐड होता है और ये चारों चीज़ को मिला के Ex-showroom Price बन जाता है, जो कि हमें टीवी के एड्स वगैरह में भी दिखा दिया जाता है और जिसके अकॉर्डिंग हम अपने लिए पसंदीदा गाड़ी सेलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन जब हमें जाता हम गाड़ी लाने जाते हैं तो उस टाइम पे हमें बताया जाता है On-Road Price. अब देखिए On-Road Price में दो तरह के चार्जेस है। एक तो मैंडेटरी चार्जेस है जिसके लिए हम मना नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऑप्शनल चार्जेस भी होते हैं जो कि हम सबको पता नहीं होता है और हमें जानकारी नहीं होने की वजह से हमें वो देना पड़ जाता है। अब सबसे पहले हम लोग On-Road Price में जो मैंडेटरी चार्जेस है उसकी बात करते हैं, जिसमें सबसे पहले नंबर पर है Registration Charge. अब इंडिया में जब भी हम कोई नई गाड़ी खरीदते हैं तो इंडियन रोड में चलाने के लिए हमें किसी भी सिटी जहां पर हम खरीद रहे हैं उसके आरटीओ में उस गाड़ी को रजिस्टर करना पड़ता है, जिससे हमें नंबर प्लेट मिल जाता है। वैसे नंबर प्लेट में लिखे नंबर से क्या जानकारी मिलती है इसके ऊपर डिटेल वीडियो मैंने बनाया हुआ, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो हमें सबसे पहले तो Registration Charge देना पड़ता है जो कि मैंडेटरी और जिसके लिए हम मना नहीं कर सकते, और हर स्टेट के हर आरटीओ में अलग अलग गाड़ी के हिसाब से ये चार्जेस जो है वो अलग अलग होते हैं। अब इसके बाद जो मैंडेटरी चार्ज होता है वो होता है road tax, जो कि वन टाइम पेमेंट होता है। और जो road tax होता है वो डिपेंड करता है कि गाड़ी कौन सी कैटेगरी की है और गाड़ी का प्राइस कितना है। और इन जनरल जो road tax होता है वो Ex-showroom Price के तीन परसेंट से लेकर बीस परसेंट तक होता है। इसके लिए भी हम मना नहीं कर सकते और ये हमारे On-Road Price में आ जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स अगला जो नंबर है वो है insurance का, जिसके लिए हम मना नहीं कर सकते और insurance हमें लेना पड़ता है और लेना भी चाहिए। तो insurance का पैसा भी On-Road Price में जोड़ दिया जाता है। अब डिपेंड करता है कौन सी गाड़ी है, कहां से insurance कराया जा रहा है, उस हिसाब से रेट इसका भी होता है और ये भी हमारा On-Road Price में जुड़ा हुआ होता है। अब कुछ और जो चार्जेस है जो कि मैंडेटरी है, जैसे कि एक है ग्रीन सेस। अब अगर दो हज़ार सीसी से ज्यादा की गाड़ी और डीजल गाड़ी है तो एक परसेंट Ex-showroom Price का ग्रीन सेस भी देना पड़ता है और इसके अलावा जो टीसीएस है वो भी देना पड़ता है, वो भी एक परसेंट होता है Ex-showroom Price का। तो ये जो चार पांच है ये कुछ मैंडेटरी चार्जेस है जिसके लिए हम मना नहीं कर सकते और एक शोरूम के अलावा जो प्राइस उसके अलावा ये सारा ऐड हो जाता है। लेकिन कुछ ऑप्शनल चार्जेस भी है जिसके लिए हम मना कर सकते हैं और वो हमारे चॉइस पे डिपेंड करता है, जिसमें सबसे पहले नंबर पे है एक्सटेंडेड वारंटी। अब अक्सर जो शोरूम वाले हैं वो आपको पिच करते हैं, वो बार बार आपको बोलते हैं कि आप एक्सटेंडेड वारंटी ले लो, तीन साल पाँच साल सात साल जैसा भी हो। तो उसके लिए अगर आपके पास ऑप्शन आप लेना चाहो तो ले सकते हो, मना भी कर सकते हो, जो कि शोरूम वाले वाले नहीं बताते हैं और मैंडेटरी बोल के उसे भी बेच देते हैं। ये आपका चॉइस है और एक्सटेंडेड वारंटी आप बाद में भी ले सकते हो। एक और चीज़ है वो है एएमसी यानी कि एनुअल मेंटेनेंस कॉस्ट। अब मैं आपको बताऊं कि अक्सर शोरूम वाले बोलते हैं कि आप एक साल दो साल का एएमसी ले लो, जिसमें कुछ चार्जेस आपसे लेते हैं और आपको लेबर चार्ज या फिर जो पार्ट्स वगैरह चेंज होगा उसमें डिस्काउंट मिलेगा। एएमसी भी आप बाद में ले सकते हैं। अगर आपको बेहतर लग रहा तो आप उसी टाइम ले, नहीं तो आप उसके लिए मना भी कर सकते हैं एएमसी के लिए, और बाद में किसी भी वर्कशॉप से ले सकते हैं, उस ऑथराइज्ड वर्कशॉप से। अगला जो पॉइंट है वो है एसेसरीज। अब two-wheeler हो, थ्री व्हीलर हो, फोर व्हीलर या कोई भी गाड़ी हो, तो अक्सर शोरूम वाले मैंडेटरी के नाम पे एसेसरीज भी दे देते हैं झूठ बोल के। तो एसेसरीज अगर आपको चाहिए, मैट वगैरह या कोई भी एसेसरीज हो Bike का, तो आप ले, या फिर आप मना भी कर सकते हैं, किसी भी गाड़ी के लिए मना भी किया जा सकता है। एक और चीज़ है जो कि आप बिल्कुल गौर दे, On-Road Price में कई बार आप गौर करोगे कि लॉजिस्टिक एंड हैंडलिंग चार्जेस को भी जोड़ दिया जाता है, जो कि बिल्कुल गलत है। लॉजिस्टिक एंड हैंडलिंग चार्ज जो है आपका वो ऑलरेडी एक शोरूम प्राइस में जोड़ा हुआ होता है। तो अगर आपको दिख जाता है लॉजिस्टिक एंड हैंडलिंग चार्ज, कितना भी प्राइस हो, आप बिल्कुल उसके लिए मना करें और वो पेमेंट आप नहीं करें, क्योंकि एक चीज के लिए आप दो बार पेमेंट क्यों करेंगे। तो फ्रेंड्स ये था On-Road Price, और इतनी चीजों को जोड़ने के बाद ही आप देखोगे कि Bike में 10 से 30, 40, 50 हजार तक बढ़ जाता है रेट, और Car में तो बहुत ज्यादा ही बढ़ जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.